हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेस्ट इंडीज़ वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में होने वाले सेकंड ओडीआई मुकाबले की। तो इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करूंगा फैन टू प्ले की टीम और ड्रीम इलेवन की टीम। शॉर्ट preview होगा क्योंकि हमने मच ऑफ द पॉइंट्स जो थे वो फर्स्ट ओडीआई में कवर कर लिए थे, तो हम ज़्यादा डीप डिस्कशन नहीं करेंगे। वीडियो में मोटी मोटे तौर पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले तो फर्स्ट मैच एरोन फिंच ने मिस किया था, शायद इस मैच में खेल सकते हैं, चांसेस बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि नी इंजरी थी और नी इंजरी बहुत जल्दी ठीक नहीं होती है। साथ साथ बात करें शाई होप की, तो शाई होप भी पहला मैच नहीं खेले थे, बट आई थिंक वो भी वापसी कर सकते हैं, बट वो भी थोड़े से इंजर्ड है तो कहना मुश्किल है। बट अगर खेलते हैं तो आपके लिए टॉप पिक होंगे, आपको उनको लेना भी पड़ेगा, कैप्टन भी बनाना पड़ेगा, इस टाइप के वो प्लेयर हैं। उनके स्टेट्स आगे आपसे शेयर कर दूंगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ढाई सौ के आसपास की यहाँ पे स्कोरिंग होनी चाहिए, डिसेंट बैटिंग ट्रैक है और न्यू बॉलर्स को यहाँ पे थोड़ा सा हेल्प मिलता है, हालांकि स्पिनर्स को भी काफ़ी हेल्प मिलता है। पिच थोड़ी सी स्लो रहेगी तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। स्पिनर्स जैसे कि एडम जंपा हो गए, इसके अलावा हेडन वॉश हो गए, वो यहाँ पे काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, तो इन प्लेयर्स को आपको लेकर टीम बनानी है। दोनों टीमों का स्क्वाड आप ध्यान से देख सकते हैं। कैप्टनसी एरोन फिंच कर रहे हैं, बट एरोन फिंच की एब्सेंस में यहाँ पे एलेक्स कैरी के पास कैप्टनसी है। वहीं कीरोन पोलार्ड कप्तानी कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे हिटर माने जाते हैं, ओडीआईज में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इनका रहता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में से एक रहेंगे। फॉर्म गाइड की बात करें तो पिछले छः मैचेस दोनों टीमों में खेले हैं, उसमें से आधे मैचेस जीते हैं वेस्ट इंडीज़ ने। वहीं बात करें अगर हम ऑस्ट्रेलिया के तो आधे से ज़्यादा मैचेस जीते हैं। ज़्यादा सक्सेस रेट जो है वो ऑस्ट्रेलिया का है, इसलिए ऑस्ट्रेलिया इंपॉर्टेंट है। बट फिर भी क्योंकि वेस्ट इंडीज़ आपके होम ग्राउंड में खेल रही है तो कुछ भी कहना मुश्किल है, वेस्ट इंडीज़ भी काफ़ी अच्छा कर सकती है। Matches played 141, Australia 75, Windies 60। Last head to head match जो आप आमने सामने खेला गया उसमें ऑस्ट्रेलिया ने फर्स्ट बैट करते हुए 252 बनाया था और सेकंड बैटिंग करते हुए वेस्ट इंडीज़ मात्र 123 बना पाई थी, अपने दसों विकेट उन्होंने खो दिए थे। हालांकि आप ये भी देख सकते हैं कि दोनों ही टीमों के जो बॉलर्स थे उन्होंने काफ़ी स्कोरिंग पॉइंट में की। आप देख सकते हैं नौ विकेट यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के गिरे तो वेस्ट इंडीज़ के बॉलर्स को बेनिफिट मिला और दस विकेट जब वेस्ट इंडीज़ के गिरे तो मेरे गिरे तो ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स को हेल्प मिली। तो ले देखिए कह सकते हैं क्योंकि स्लो बैटिंग ट्रैक है, स्लो यहाँ पे रन्स आते हैं बहुत, आप कह सकते हैं कि स्पिनर्स और फास्ट बॉलर्स को भी हेल्प है, बट फिर भी स्पिनर्स जो हैं वो यहाँ पे बहुत अच्छा करते हैं। जैसे हेडन वॉश ने पिछले मैच में पाँच विकेट निकाली, आई थिंक चार या पाँच निकाली थी। जंपा की भी पिटाई हुई, एक विकेट निकाला, बट जंपा बहुत कंसिस्टेंट है। इस मैच में मेरे हिसाब से दो से तीन विकेटें तक जंपा आर, आराम से ले सकते हैं। पिछले मैच में ज़रूर थोड़ी सी इनकी पिटाई हो गई, पोलार्ड ने भी की, बट फिर भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मुझे एडम जंपा से इस मैच में ज़्यादा रहेंगी। दोनों टीमों के प्लस की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट मैच में फिलिपी ने 39 लगाए रन्स लगाए, हालांकि कभी हमेशा ये ऐसा परफॉर्मेंस नहीं देते हैं। मिच मार्श बहुत इंपॉर्टेंट है, मात्र 20 रन लगा पाए। एलेक्स कैरी ने 67 रन लगाया, एक्सपीरियंस थे। टर्नर ने 49 रन की पारी खेली, पाँच विकेट स्टार्क ने निकाले फर्स्ट सेकंड बॉलिंग करते हुए, जो कि थोड़ा सा अलग सी चीज़ देखने को मिली क्योंकि स्टार्क के परफॉर्मेंस सेकंड बॉलिंग में उतने अच्छे आते नहीं है, बट फिर भी हमने इनको टीम में पिक कर लिया था। हेजलवुड ने तीन विकेट निकाली, एज इट इज़ चेजिंग में ये अच्छा ही करते हैं, जब भी सेकंड बॉलिंग करते हैं ये इनके रिकॉर्ड्स बहुत अच्छे होते ही हैं। जंपा शॉकिंगली सिर्फ एक विकेट ले पाए, इनसे काफ़ी एक्सपेक्टेशन थी, वैसा अगर से ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी। और इसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे विंडीज़ की तरफ। तो यहाँ पे हेटमेयर का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं आया, इनके रिकॉर्ड भी उतने अच्छे नहीं है, ठीक है, चल जाएगा। लेविस का रिकॉर्ड खराब आया, ये थोड़ा सा आश्चर्यजनक था क्योंकि लेविस बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, खास करके चेजिंग टाइम पे। तो लेविस बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, भले ही जीरो रन पे लास्ट मैच में आउट हुए, बट अभी मैं आपको इनके रिकॉर्ड दिखाऊंगा, बहुत ही औसम है। बात करें मोहम्मद की, तो जेसन मोहम्मद कोई खास परफॉर्मर नहीं है, इस फॉर्मेट में बहुत ही खराब रिकॉर्ड है। डी ब्रावो एवरेज रिकॉर्ड है इस फॉर्मेट में, बट वो भी कुछ खास नहीं कर पाए। पूरन के रिकॉर्ड थोड़े से अच्छे हैं, बट वो भी इस, इस मैच में कुछ नहीं कर पाए। पोलार्ड हमेशा अपनी पावर हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, लास्ट मैच में भी काफ़ी काफ़ी पावर हिटिंग उन्होंने की थी। होल्डर कुछ खास नहीं कर पाए, आठ ओवर में कोई विकेट भी नहीं मिली। जोसेफ ने दो विकेटें निकाली, हेडन वॉश को काफ़ी यहाँ पे हेल्प मिली, पाँच विकेटें निकाली। टी ट्वेंटीज़ में भी ये काफ़ी अच्छा कर रहे थे, अब ओडीआई में भी बहुत अच्छा कर रहे हैं और जल्दी ये टॉप बॉलर्स की लिस्ट में आने वाले हैं। अकील हुसैन को दो विकेट मिले, ये भी स्पिनर है, इनको काफ़ी हेल्प रही थी, और कॉटरेल को कोई विकेट नहीं मिली थी। Last second head to head match की बात करें तो वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं, दोनों टीमों के प्लेयर्स का जो परफॉर्मेंस रहा था उसमें भी स्टार्क ने पांच विकेटें निकाली थी। अब देखिए पिछले दो मैच से लगातार स्टार्क जो है वेस्ट इंडीज के खिलाफ पांच पांच विकेटें निकाल रहे हैं, ये प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। वेस्ट इंडीज की तरफ से यहाँ पे शाई होप ने अड़सठ रन की एक बड़ी पारी खेली थी, जो अनअवेलेबल है, हो सकता है खेल जाएं, खेल जाएं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होंगे कप्तानी के या टीम में लेने के लिए। और उस मैच में होल्डर ने इक्यावन रन और एक विकेट लिया था। यहाँ पे कॉटरेल ने दो विकेटें, ओशन थॉमस ने दो विकेटें और कार्लोस ब्रैथवेट ने तीन विकेटें ली थी। एशली नर्स फ्लॉप रहे थे, हालांकि वेन्यू वेन्यू पे भी डिपेंडेंसी रहती है, आ, कौन, कौन सा प्लेयर कैसा परफॉर्मेंस देगा। प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करें तो लेविस से बहुत एक्सपेक्टेशन है। लेविस का फर्स्ट बैटिंग सेकंड बैटिंग का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, ज़्यादा डीप डिस्कशन नहीं करेंगे, आप सीधा सीधा देख लीजिए। लेविस टॉप प्लेयर रहेंगे वेस्ट इंडीज़ की तरफ से, ठीक है। शिमरन हेटमर से ज़्यादा उम्मीद नहीं है, आठ दस मैच में एक आध दो मैच में परफॉर्म करते हैं, आप स्कोर देख सकते हैं, कुछ खास स्कोरिंग नहीं है। लेविस की स्कोरिंग बहुत अच्छी है, लेविस बहुत कंसिस्टेंटली रन्स लगाते हैं। इसका जेसन मोहम्मद बिल्कुल भी अच्छे स्टैट नहीं है ओडीआईज में, देखिए एक भी मैच में नहीं चले पिछले दस पंद्रह मैचेस से, तो इसमें क्या चलेंगे। जेसन मोहम्मद के record batting first batting second में भी बहुत ही खराब है। ड्रेन ब्रावो फिर भी थोड़े से अच्छे रिकॉर्ड होल्ड करते हैं, इनके स्कोर जो है वो आमतौर पे आपको पच्चीस तीस पैंतीस के आसपास देखने को मिलेंगे, हालांकि उससे ज़्यादा भी आप इनसे एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। बैटिंग फर्स्ट में और बैटिंग सेकंड में भी रिकॉर्ड देख सकते हैं, कभी कभी शतक या अर्धशतक भी लगा देते हैं इस फॉर्मेट में, बट फिर भी उतने इंपॉर्टेंट तो प्लेयर मेरे हिसाब से ये भी नहीं रहेंगे। हालांकि स्लो पिचेस पे काफ़ी अच्छा खेलते, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, बट फिर भी इनसे उतनी उम्मीदें नहीं रहेंगी। सबसे इंपॉर्टेंट लेविस, उसके बाद देखेंगे तो हैतमेयर और मोहम्मद से ज़्यादा उम्मीदें हैं नहीं, ब्रावो से फिर भी है, डेरेन डेरेन ब्रावो फिर भी थोड़ा सा बेटर कर सकते हैं। निकलस पूरन इस फॉर्मेट में वैसे तो अच्छा करते हैं, बट इनका फॉर्म टी ट्वेंटी फॉर्मेट से ही खराब चल रहा है, तो इन पर भी ज़्यादा फोकस नहीं रखेंगे, बट फिर भी ध्यान रखिएगा बैटिंग फर्स्ट में इनके रिकॉर्ड ओडीआईज में बहुत अच्छे रहते हैं आमतौर पे। देखिए इनके रिकॉर्ड रिसेंटली जो रहे हैं। कैरन पोलार्ड की बात करें, पावर हिटिंग के लिए जाने जाते हैं और इनके रिकॉर्ड भी ओडीआई में काफ़ी अच्छे हैं। चेजिंग करते तो ये बहुत अच्छा करते हैं, देखिए 56 लास्ट मैच में जो लगाया वो चेजिंग करते हुए लगाया, उसके पहले एक 53 का नॉक था, उसके पहले एक 49 भी लगाया था, तो चेजिंग में रिकॉर्ड इनका बहुत अच्छा है। बैटिंग फर्स्ट में भी रिकॉर्ड ठीक है, पांच मैच में देखिए दो बार फिफ्टी प्लस स्कोर आया है, तो ये प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको मेरे हिसाब से लेकर चलना ही चाहिए। और इसमें तो पिछले मैच में बॉलिंग भी नहीं कराई क्योंकि इंजर्ड थे पहले और इंजरी की वजह से शायद बॉलिंग नहीं कराई होगी, अगर बॉलिंग कराएंगे तो उसमें भी आपको विकेट विकेट लेके दे सकते हैं।
होल्डर की बात करें, ना ना विकेट ले पाए, ना बैटिंग में परफॉर्म कर पाए। रिसेंट फॉर्म इनका वैसे भी बैटिंग में कुछ अच्छा नहीं था और बॉलिंग फॉर्म भी थोड़ा सा बिगड़ता हुआ दिख रहा है, बट फिर भी आपको लेने चाहिए, ऑलराउंडर है, कभी परफॉर्म कर सकते हैं। Bowling first bowling second record भी देख सकते हैं। बॉलिंग फर्स्ट में आमतौर पर अच्छा करते हैं होल्डर, बॉलिंग सेकंड में उतना अच्छा नहीं करते हैं। अल्जरी जोसेफ की बात करें तो ये थोड़े से अच्छे फॉर्म में है। रिसेंटली अगर हम देखें तो हर मैच में एक दो विकेट इनके नाम पे रहती हैं और जेसन होल्डर के जस्ट नीचे बैट करते हैं तो कुछ ना कुछ पंद्रह बीस रन भी एडअप कर देते हैं। तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक है, आप ले सकते हैं। बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड में देखें तो आमतौर पर बॉलिंग फर्स्ट में बहुत अच्छा करते हैं अल्जरी जोसेफ। हिडन वॉश की बात करें तो ज़्यादा मैचेस तो ओडीआईज में नहीं खेले, बट फिर भी जो खेले हैं बहुत इंप्रेसिव हैं। दो दो चार चार विकेट निकाले हैं, बंचेस में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। फिफ्टी परसेंट सक्सेस रेट इनका ओडीआई में और इस वेन्यू पे तो मेरे हिसाब से वो प्लस वाला फिफ्टी परसेंट रहेगा, यानी कि जिसमें ये परफॉर्म करते हैं। हाई चांसेस मैच में भी अच्छी खासी विकेट लेके जाएंगे। बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड की बात करें तो बॉलिंग फर्स्ट सेकंड दोनों में ही बंचे से विकेट निकाली हैं। इन्होंने एक विकेट ओडीआई में अभी तक नहीं निकाली कभी भी, दो या तीन या चार या पांच विकेट निकाली हैं। तो ये प्लेयर गेम चेंजर है, आपको लेकर चलना चाहिए। शेल्डन कॉटरेल कुछ खास फॉर्म में नहीं दिख रहे हैं, यहाँ पे आप देखिए ओडीआई में परफॉर्मेंस तो अच्छा है, बट ये वेन्यू पे जो पिछले मैच का परफॉर्मेंस था वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, ठीक है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, प्लेयर बहुत अच्छे हैं, लेने को ले सकते हैं, बट देखिए आप फॉर्म में नहीं लग रहे हैं, ठीक है। इस बार अभी इस मैच में तो फॉर्म में नहीं लगे पिछले मैच में, तो आप चाहें तो ले सकते हो एक्सपीरियंस बेस पे, पहले काफ़ी अच्छा करा हुआ है पास्ट में। फर्स्ट बॉलिंग सेकंड बॉलिंग की बात करें तो फर्स्ट बॉलिंग में कॉटरेल फिर भी थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और लास्ट मैच में मैंने इनको ले भी लिया था आई थिंक इसी वजह से, क्योंकि फर्स्ट बॉलिंग में अच्छा करते हैं। सेकंड बॉलिंग में रिकॉर्ड इनके बहुत ज़्यादा खराब है। अकील हुसैन की बात करें तो अकील हुसैन स्पिन बॉलर है, left arm orthodox, recent form ठीक ठाक है, इस वेन्यू को सूट करते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड दो विकेट आखिरी मैच जो खेला। बॉलिंग फर्स्ट बॉलिंग सेकंड में रिकॉर्ड देखें तो दोनों में परफॉर्मेंस ठीक है। एक्स्ट्राज में फेबियन एलन शाई होप इनके पास, जिसमें शाई होप अगर खेलते हैं तो आपको टीम में भी पिक करने हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के सबसे अच्छे ऑप्शन है दोनों ही टीमों में। रिकॉर्ड बहुत अच्छे हैं, कई फिफ्टी कई हंड्रेड इन्होंने लगाए हैं पिछले पाँच या दस मैचेस भी अगर आप देखेंगे तो उसमें शतक या अर्धशतक मिलना ही मिलना है। देखिए लगातार छः मैचेस से ये प्लेयर शतक या अर्धशतक लगा रहा है, रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा औसम है। बात करते हैं ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स की। मोस्ट ऑफ द प्लेयर्स ने लिस्ट क्रिकेट खेल रखी है। पिछला मैच ओडीआई का जो था फिलिपी का पहला मैच था, थर्टी नाइन रन लगाए, एवरेज भी इनका थर्टी वन का था लिस्ट क्रिकेट में। बेन मैकडॉर्मेट ने लास्ट मैच में ओडीआई में अट्ठाईस रन लगाए, लिस्ट क्रिकेट में इनका फोर्टी एट का बैटिंग एवरेज था। हालांकि इनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रहेगी नहीं, फिलिपी फिर भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। मैकडॉर्मेट का फॉर्म उतना अच्छा चल नहीं रहा था रिसेंटली, जो हमने टी ट्वेंटीज़ में भी देखा था, तो इनसे ज़्यादा उम्मीद नहीं है। फिलिपी फिर भी थोड़े से ठीक ऑप्शन है। मिश मार्श नंबर तीन पे आएंगे, बड़े प्लेयर हैं, एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, टी ट्वेंटीज़ में काफ़ी अच्छा कर रहे थे, बॉलिंग भी करते हैं ओडीआईज में, तो इनको लेकर चलना चाहिए। ओडीआईज में आमतौर पर पैंतीस चालीस रन तो ये लगा के देते ही हैं, साथ साथ एक आध दो विकेट भी ले सकते हैं। मिश मार्श बहुत इंपॉर्टेंट है, बैटिंग फर्स्ट में ये ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस देते हैं अपना। मोजिस हेनरिक्स का परफॉर्मेंस एक लंबे समय से अच्छा नहीं आ रहा है, तो आप चाहें तो उनको छोड़ भी सकते हैं, ले भी सकते हैं।
इसके बाद बात करते हैं एलेक्स कैरी की, कैप्टनसी कर रहे हैं, बहुत अच्छे फॉर्म में हैं। रिसेंटली अगर हम देखें ओडीआईज में तो पिछले छः सात मैचेस में बहुत अच्छा कर रखा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी पिछले दो मैचेस में टोटल हंड्रेड से ऊपर रन इनके, सो इंपॉर्टेंट तो है। विकेट कीपर बैट्समैन है प्लस कैप्टन भी है और टॉप ऑर्डर में थोड़ा खेल रहे हैं, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं आ रहे, छः या सात के आसपास बैटिंग करने नहीं आ रहे, पाँच बैटिंग पोजीशन है आई थिंक इनकी, उस पर अच्छा खेल रहे हैं, तो आपको इनको लेकर चलना चाहिए। फिर आते हैं एश्टन टर्नर, इनसे मुझे ज़्यादा उम्मीदें नहीं रहती हैं। एश्टन टर्नर के अगर आप रिकॉर्ड उठा के देखेंगे तो तीन चार मैच में एक आध इनिंग अच्छी खेलते हैं, बाकी दो तीन की खराब जाती हैं। बैटिंग पोजीशन भी कुछ अच्छा नहीं है, तो मैं इन पर ज़्यादा भरोसा नहीं करता। मैथ्यू वेड भी अगर इस बैटिंग पोजीशन पर खेलते हैं सात आठ के आसपास, तो ये भी उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। इनके रिकॉर्ड जो है वो इस बैटिंग पोजीशन पर कुछ खास नहीं रहे हैं, तो इनको भी आप ड्रॉप कर सकते हैं। नीचे आते हैं Mitch Starc, Adam Zampa, Josh Hazlewood, जो पिछले मैच में खेले थे, इस मैच में भी खेलने चाहिए। मिच स्टार्क की एक खासियत है, सेकंड बॉलिंग जब करते हैं तो उतने उतने विकेट ले लेते हैं। हालांकि पिछले मैच में देखिए सेकंड बॉलिंग में पाँच विकेट लिए हैं, बट उसके पहले के चार मैचेस देखेंगे तो विकेट नहीं है इनके पास। बॉलिंग फर्स्ट में आमतौर पर ज़्यादा विकेट लेते हैं। एडम जंपा की बात करें, बॉलिंग फर्स्ट हो चाहे बॉलिंग सेकंड हो, ये हमेशा विकेट लेते हैं और बहुत कंसिस्टेंट बॉलर माने जाते हैं ऑस्ट्रेलियन टीम के। इसलिए सबसे पहले आपको एडम जंपा को अपनी टीम में रखना ही चाहिए, क्योंकि हो सकता है स्टार्क एक मैच में चले, एक में ना चले, बट जंपा हर मैच में आपको चल के देंगे। जॉश हेजलवुड की बात करें तो आमतौर पर इनका स्टैट भी बहुत अच्छा है, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी बढ़िया है और बॉलिंग सेकंड में ये बहुत अच्छा करते हैं। बॉलिंग फर्स्ट में तो आमतौर पे कभी कभी फ्लॉप भी जाते हैं। देखिए पाँच मैच में आप चार ही विकेट इनके पास में है, बट पिछले पाँच मैचेस जो इनके रहे बॉलिंग सेकंड में, उसमें देखिए एक विकेट नहीं है, सीधा दो या तीन विकेट ली हुई है, यानी चेजिंग में ये ज़्यादा बेटर करते हैं। एक्स्ट्राज में इनके पास जेसन बेरेंड्रॉफ है और एश्टन आगर है, दोनों का परफॉर्मेंस आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें बेरेंड्रॉफ का परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो गाइस ये हो गई बात यहाँ पे टीम की। अब हम बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम और फैन टू प्ले टीम की। सो गाइस चलते हैं, सबसे पहले fan to team fan to play की टीम बना लेते हैं। सो गाइस ये मेरी फ़ैन टू प्ले की टीम है, जिसमें मैंने कैप्टन जो है वो मिच मार्श को बनाया है, वाइस कैप्टन मिच स्टार्क को बनाया है। अच्छा, स्टार्क अगर सेकंड बॉलिंग करेंगे ना तो मैं इनको शायद वाइस कैप्टन नहीं बनाऊंगा, क्योंकि स्टार्क के रिकॉर्ड जो है वो बॉलिंग फर्स्ट में ज़्यादा अच्छे हैं। भले ही पिछले मैच में सेकंड बॉलिंग में इन्होंने विकेटें निकाली हों, बट सेकंड बॉलिंग में हेजलवुड ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आपको कंसिस्टेंसी चाहिए, हर मैच में एक, दो या तीन विकेट चाहिए, तो जंपा पे जा सकते हैं वाइस कैप्टनसी के लिए। जंपा हमेशा परफॉर्म करके देते हैं, कभी एक विकेट भी निकालेंगे, कभी दो भी, कभी तीन भी निकालेंगे। ये वेन्यू जो है उस हिसाब से मेरे हिसाब को मेरे हिसाब से इनको अच्छी खासी विकेटें मिलने चाहिए। यहाँ पर मैंने अल्जरी जोसेफ और हेडन वॉश को भी टीम में लिया है, जिसको वॉश में वॉश को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हेल्प रहेगी। जोसेफ आपको थोड़े बहुत रन्स भी लगा के दे सकते हैं। कई बार देखा गया है जब बैटिंग ऑर्डर फ्लॉप होता है तो अल्जरी जोसेफ बड़ी पारियाँ बैटिंग में खेल सकते हैं। तो वो सब देखने के बाद भी मेरे हिसाब से जोसेफ एक अच्छे ऑप्शन है, ले लीजिएगा टीम में। होल्डर को ले लिया, मिच मार्श को ले लिया है, फिली को फिलिपी को ट्राई किया, हालांकि मुझे हर बार फिलिपी भरोसा नहीं होता है, पता नहीं कैसा खेलेंगे नहीं खेलेंगे, थोड़े से रैंडम प्लेयर हैं यार, इन पर ज़्यादा भरोसा नहीं है। लेविस पे बहुत भरोसा है, लेविस हमेशा अच्छा परफॉर्म करते हैं, लास्ट मैच में जीरो पर जरूर आउट हुए, चेजिंग में तो ये लगभग फिफ्टी हंड्रेड इनका पक्का रहता ही रहता है, तो लेविस को लेकर चलिए। पोलार्ड को पावर हिटिंग के लिए लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह पे डी एम ब्रावो ले सकते हैं या फिर फिलिपी की जगह पे भी डी एम ब्रावो ले सकते हैं। फिलिपी के पास ज़्यादा एक्सपीरियंस है नहीं, ठीक है। डी एम ब्रावो, शिमरन हैटमन ने फिर भी ओडीआई के काफ़ी मैचेस खेल रखे हैं। एलेक्स कैरी को मैंने टीम में लिया है क्योंकि थोड़ा सा आप बैटिंग करने आ रहे हैं, आमतौर पे छः सात पे आते थे बट अभी पाँच पे आ रहे हैं, कैप्टनसी भी कर रहे हैं, विकेट कीपर भी हैं, तो इनको लेकर चलिए। कुछ अलग करना है तो निकोलस पूरन के साथ भी जा सकते हैं, उनके स्टैट भी बहुत अच्छे हैं, थोड़ा सा फॉर्म जरूर गड़बड़ चल रहा है बट किसी भी दिन आपको निकोलस पूरन अच्छे खासे रन लगाते हुए देख सकते हैं। मैथ्यू वेड से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिएगा क्योंकि मैथ्यू वेड की बैटिंग पोजीशन बहुत डाउन है और मैथ्यू वेड के रिकॉर्ड भी जो है उस बैटिंग पोजीशन पर कुछ खास नहीं है। पूरन फिर भी थोड़ा सा बेटर ऑप्शन है। तो ये मेरी फिलहाल के लिए टीम है, कोई अपडेट होगा तो मैं आपको फाइनली टेलीग्राम पर बता दूंगा। अगर आपने अभी तक फैन टू प्ले पे खेलना शुरू नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाके ज्वाइन कर लीजिए और इस टीम के साथ ज्वाइन करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर चैलेंज फैंटेसी खेल रहे हैं तो चैलेंज फैंटेसी में आप दो या तीन चार प्लेयर की अगर आप फैंटेसी खेलते हैं तो मिच मार्श को अपनी टीम में रख सकते हैं, लेविस को रख सकते हैं, ये दो प्लेयर बहुत अच्छे रहेंगे आपके लिए टू प्लेयर में। होल्डर के साथ भी जा सकते हैं बट लेविस का फॉर्म बहुत अच्छा है बैटिंग में, जिस दिन बैटिंग करेंगे आपको पता है सौ या पचास आराम से लगाएंगे, ठीक है। तो इस टाइप से आपको थोड़े कॉम्बिनेशन बनाने हैं। जंपा के साथ भी बना सकते हैं, जंपा भी बहुत कंसिस्टेंट रहते हैं। तो अगर दो तीन प्लेयर की आप टीम बनाते हैं यहाँ पे तो अब आप एक टीम में मिश मार्श और जंपा को ले सकते हैं। वैसे लोग मिश मार्श के साथ स्टार्क को लेंगे पिछले मैच का परफॉर्मेंस देख के, बट आप अगर कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखना चाहते हैं तो जंपा की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं। तो ये हो गई बात यहाँ पे फैन टू प्ले की, जिन्होंने अभी तक इसको इस पर ज्वाइन नहीं किया तो FX कोड लगा के ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन लिंक दिया हुआ है। अब बात करते हैं ड्रीम इलेवन टीम की, क्या हमारी ड्रीम इलेवन टीम रहेगी? तो सेम है मेरी ड्रीम इलेवन टीम भी, क्रेडिट का कोई इशू नहीं है, इसलिए मेरे हिसाब से ये टीम आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। Captaincy Marsh, vice captaincy Starc, but अगर इन्होंने सेकंड बॉलिंग करी तो मैं अपना वाइस कैप्टन चेंज कर सकता हूँ। बाकी टीम आप यहाँ पे देख ही सकते हैं, पूरी सेम है जो मैंने आपको फैन टू प्ले पे बताई थी, ठीक है। अब वीडियो करते खत्म, काफ़ी लेट हो गया। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिए, टेलीग्राम पे अपडेट लेना मत भूलेगा, डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, जाके ज्वाइन कर लीजिए। सो गाइस फिलहाल कितना ही, okay guys, bye, best of luck.